आपको आधार सेंटर ओपन करना है तो आपको आधार ऑपरेटर या फिर आधार सुपरवाइज़र के सर्टिफिकेट की ज़रूरत होगी। तो आप ये सर्टिफिकेट बनवाना चाहते हैं तो आपको इस वेबसाइट पर जाकर अपना एग्ज़ाम है बुक करना होगा। जैसे आप एग्ज़ाम पास कर लेते हैं तो आपको सर्टिफिकेट वो मिल जाता है, फिर आप उस सर्टिफिकेट के थ्रू कहीं से भी आधार सेंटर है वो ले सकते हैं। तो पहले आपको सर्टिफिकेट है वो लेना होता है। इसमें दो तरह के सर्टिफिकेट होते हैं, एक तो इसमें आधार ऑपरेटर का सर्टिफिकेट होता है, दूसरा इसमें आधार सुपरवाइज़र का सर्टिफिकेट होता है। और जिसके पास आधार सुपरवाइज़र का सर्टिफिकेट होता है वो आधार कार्ड का पूरा काम कर सकता है। जिसके पास वो यहाँ पर आधार ऑपरेटर का जो सर्टिफिकेट होता है वो थोड़ा कम काम कर पाता है, कुछ कुछ जो एडिटिंग होती है आधार कार्ड की वो नहीं कर पाते, कुछ ही जो बेसिक डिटेल्स होती होती वही वो करेक्शन कर पाता है। जैसे फिंगरप्रिंट हुआ, कुछ आइस हुआ, ऐसा डाटा वो अपडेट नहीं कर पाता है ऑपरेटर, बट सुपरवाइज़र वो अपडेट कर पाता है। तो आधार ऑपरेटर और आधार सुपरवाइज़र का जो सर्टिफिकेट होता है ना, वो आपके परसेंटेज यानी आपके जो एग्जाम में जो नंबर आएंगे उसके ऊपर डिपेंड पड़ता है। अगर आप कम नंबर लाएंगे तो ऑपरेटर का मिलेगा, ज़्यादा नंबर लाएंगे तो आपको आधार सुपरवाइज़र का सर्टिफिकेट मिल जाएगा। बट उससे पहले आपको अपना आधार का एग्ज़ाम है बुक करना होता है, और आधार का एग्ज़ाम बुक करने के लिए आपको ये वाली वेबसाइट पर आना होगा। जैसे आप गूगल में सर्च कीजिएगा एन एस सी एग्ज़ाम तो आपको बहुत सारी वेबसाइट एक देखने को मिलेगी। बट आपको क्या करना है, यहाँ पर जो ये U I D dot N S C I T exam dot com ये वाली वेबसाइट पर जाना है। जैसे ये डालेंगे, सर्च करेंगे तो नीचे आएंगे, देखो यहाँ पर फर्स्ट में वेबसाइट दी गई। जैसे मैं इसको ओपन करूँगा ना तो इस तरह का एरर आ जाता है। देखो सेम वेबसाइट है और ये वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो रही है। तो क्या करना है, थोड़ा सा और नीचे आना है, सेम डोमेन पर देखना है, ये वाला आपको लिंक मिल जाएगा। ये वाला आप वेबसाइट ओपन करना है और होम पेज पे आ जाना है, ठीक है। इस प्रकार वे, वैसे में इसका लिंक है ना जो इस वीडियो के आपको इस लिंक में मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट इसी पेज पर आप आ जाएंगे, तो आपको आसानी होगी इस पेज पर आने पर, ठीक है। तो अभी एग्ज़ाम बुक करना है तो यहाँ पर यूज़र एंड पासवर्ड की ज़रूरत होगी। तो यूज़र पासवर्ड आपको क्रिएट करने होंगे। क्रिएट करने के लिए आप देखो यहाँ पर क्रिएट न्यू यूज़र का ऑप्शन दिया गया, इस पर क्लिक करके अपन नया यूज़र पासवर्ड बना सकते हैं। जैसे हम क्रिएट बटन पर क्लिक करते हैं और इधर अपलोड एक्सएमएल फाइल और यहाँ पर शेयर कोड और ये जो डिटेल्स यहाँ पर मांगी जा रही है वो डिटेल्स आपको कहाँ से मिलेगी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको गूगल में सर्च कर लेना माई आधार, फर्स्ट में UIDAI की वेबसाइट मिल जाएगी जहां से आधार कार्ड है और डाउनलोड किए जाते हैं। इसी वाली वेबसाइट पर आ जाना है और इधर आपको ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि इसमें यहाँ पर ऑप्शन यहाँ पर डाउनलोड का है, जैसे यहाँ पर आते हैं, चलो यहाँ my Aadhaar dot U I D, ठीक है, यहाँ पर आना है। और यहाँ पर आ जाने के बाद लॉगिन बटन पर क्लिक कर देना है। इधर लॉगिन बटन पर क्लिक करेंगे, इधर अपना आधार नंबर कैप्चा जो आ रहा है यहाँ पर फिल करेंगे, सेंड ऑटो पे बटन पर क्लिक कर देंगे तो आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस पर ऑटो पे चला आएगा। उस पर ऑटो पे को देखकर यहाँ पर फिल करेंगे इधर और लॉगिन बटन पर क्लिक करेंगे तो आप लॉगिन हो जाएंगे। जैसे आप लॉगिन हो जाते हैं तो आपके सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड है देखने को मिलेगा। आपको नीचे की तरफ मूव करना है और इधर आपको एक ऑप्शन ढूंढना है यहाँ पर ऑफलाइन ई के वाई सी का। तो इसमें हमें यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऑफलाइन ई के वाई सी, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और इधर आपको फोर डिजिट का शेयर कोड यहाँ पर क्रिएट करने के लिए बोला जाता है। तो यहाँ पर आप अपना जो जन्मतिथि है उसका ईयर यहाँ पर एंटर कर सकते हैं और डाउनलोड बटन पर क्लिक करें और आपको जिप फाइल है और डाउनलोड हो जाएगा इस प्रकार। तो आपको जिप फाइल है वो मिल चुका है। जिप फाइल मिल जाने के बाद बैक आ जाना इसी ऑप्शन पर और यहाँ पर उस जिप फाइल को यहाँ पर चूज कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर जिप फाइल को चूज़ कर लेते हैं तो उसके बाद में यहाँ पर यहाँ पर इसे अपलोड बटन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर अपलोड हो चुका है, ठीक है। अपलोड हो जाने के बाद यहाँ पर अब यहाँ पर डालेंगे शेयर कोड जो आपने ईयर डाली थी अपना डेट ऑफ बर्थ का, चूज़ करना है, अपलोड करना है, फिर यहाँ पर एंटर कर देंगे, फिर एक्सट्रैक्ट कर देंगे और यहाँ पर इनवैलिड बता रहा है तो हम अगेन एंटर कर लेते हैं और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट हो चुका है। और अभी यहाँ पर क्या बोल रहा है, मोबाइल नंबर एच पर आधार, तो यह आधार से जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है वो मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पर वैलिडेट करेंगे और ओ टी पी को सेंड करेंगे, ओ टी पी को वेरीफाई करेंगे। जैसे हमने मोबाइल नंबर फिल किया, वैलिडेट बटन पर क्लिक करते हैं, वैलिड हो चुका है, यही मोबाइल नंबर लिंक है। और यहाँ पर सेंड मोबाइल ओ टी पी पर क्लिक कर देते हैं, यहाँ पर ओ टी पी सेंड हो चुका है सक्सेसफुली। और यहाँ पर एक टाइमर चल रहा है, ये टाइमर इसलिए अगर ओ टी पी वहाँ पर रिसीव नहीं होता है तो यहाँ पर दो मिनट के बाद दोबारा से रिसेंड ओ टी पी का जो बटन है वो यहाँ पर आ जाएगा, तो दोबारा ओ टी पी सेंड कर सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर ओ टी पी को फिल कर दिया है, वेरीफाई कर लेते हैं। यदि ओ टी पी वेरीफाई हो जाता है तो हम नेक्स्ट प्रोसेस को फॉलो करेंगे। जैसे हम इस पर वेरीफाई ओ टी पी बटन पर क्लिक किया है तो ऊपर देख सकते हैं ये O T P does not match, तो ये ओ टी पी रॉन्ग है, तो नया ओ टी पी लीजिए, फिर ओ टी पी को यहाँ पर सही से फिल कीजिए। चलिए हमारे यहाँ पर ओ टी पी वेरीफाई हो चुका है यहाँ पर सक्सेसफुली। अभी आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पर अपना ईमेल है वो एंटर करना होगा। अभी आपको ईमेल एंटर करने के बाद शो एक्सएमएल बटन पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर जो डाटा डिस्प्ले कर रहा है उसको एक बार कंफर्म कर लीजिए। आपका ही डाटा शो कर रहा है किसी और अदर पर्सन का, तो हमारा ही डाटा है तो हम कंफर्म कर लेते हैं।
और इसको हम नए वाले बटन पर क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर हमें एक मैसेज मिल चुका है। यहाँ पर यूज़र आईडी आ चुका है और यहाँ पर पासवर्ड आ चुका है लॉगिन करने के लिए। लॉगिन करने के लिए आप यहाँ पर यहाँ पर क्लिक है बटन पर क्लिक कर सकते हैं या फिर होम पेज पर जा सकते हैं। अभी यहाँ पर अपना जो यूज़र एंड पासवर्ड मिला वो डाल के साइन इन करेंगे। फिर आपके सामने ऐसा स्क्रीन आ जाएगा। यहाँ पर ओल्ड पासवर्ड, तो ओल्ड पासवर्ड क्या है कि अभी जो आपको पासवर्ड मिला था वो उसी को ओल्ड पासवर्ड में डाल देना और फिर न्यू और कंफर्म में जो अब नया पासवर्ड रखना चाहते हैं आप वो डाल के देना है, ठीक है। और यहाँ पे एक क्वेश्चन सेलेक्ट करना है, एक क्वेश्चन का आप आंसर देना है, तो आप डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लीजिए और अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर एंटर करके चेंज पासवर्ड बटन पर क्लिक कीजिए। चलिए हमने यहाँ पर ओल्ड डिटेल्स फिल कर दिए, चेंज पासवर्ड बटन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर चेंज हो चुका है। क्लोज बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये काम हो चुका है। फिर आपको पेज को नीचे की तरफ डाउन करेंगे तो आपको ये वाला बॉक्स पर टिक करके कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देना है। फिर आपको ऐसा स्क्रीन मिलेगा, यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा आपको यहाँ इधर। और इधर आपसे पूछा जाता है कि इस ऑप्शन से कि अगर आपने पहले कभी यहाँ पर एग्ज़ाम दिया हो आधार कार्ड का जिसमें आप फेल हो चुके हो, तो ये वाला ऑप्शन पर टिक करके ये डिटेल से आप फिल कर सकते हैं और जिससे आके आपको डिस्काउंट है वो मिल जाएगा यहाँ पर। तो अभी हम फर्स्ट टाइम है, फ्रेश है, तो हम इसको फिल नहीं करेंगे, इसको इग्नोर कर देंगे इस डिटेल्स को, और बेसिक डिटेल्स यहाँ पर जो मांगी जाती है उसको हम फिल करेंगे। जैसे कि यहाँ पर इधर आपको सेलेक्ट कर लेना कि आपका जो एजुकेशन स्तर वो कितना है, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर नीचे से देखेंगे तो यहाँ पर टेन प्लस टू ईयर का आईटीआई और टेन प्लस तीन ईयर का डिप्लोमा, तो इस तरह अलग अलग है। यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन मतलब एम एफ एम हो गया, इसमें ग्रेजुएशन में यहाँ पर ग्रेजुएशन में हो गया, यहाँ पर बी एफ ए और यहाँ पर एच एस सी में दसवीं बारहवीं का हो गया। तो ये वाला सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पर लेवल एग्ज़ाम, तो इसमें आप कौन सा एग्ज़ाम है वो देना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर लेंगे। और इधर आपको ये सेलेक्ट करना हुआ है लेवल एग्ज़ाम, मतलब कि आपको जो सर्टिफिकेट मिलने वाला है लेने वाले है वो सर्टिफिकेट किस काम लेंगे। तो एक तो चाइल्ड ऑपरेटर होता है जो टैबलेट मोबाइल से भी वो बन जाता है, आधार कार्ड कनेक्शन हो जाता है पाँच साल के बच्चों का, वो वाला लेंगे तो ये फर्स्ट वाला सेलेक्ट करना है, अन्यथा ये वाला सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर कॉमर्स वाला ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर है और यहाँ पर ऑपरेटर एंड सुपरवाइजर का दोनों सर्टिफिकेट आपको मिलेगा। तो ये सेकंड नंबर का ही ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए, इसमें सारा सा आप हर तरह का आइडिया है चला पाएंगे इसमें आप, ठीक है। तो ये लास्ट वाला ही ऑप्शन सेलेक्ट कीजिएगा आप भी। और ये लैंग्वेज है तो कौन से लैंग्वेज में आप ये एग्ज़ाम देने वाले हैं वो डाल दीजिएगा लैंग्वेज। और यहाँ पर आपको एजेंसी कोड, तो अभी क्या है कि आपको ये बताना होगा कि आपको आधार कार्ड बनाना आता है या नहीं आता है। अगर आता है तो कौन सी कंपनी में काम कर रहे हैं, तो वो वाला कोड यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, क्योंकि आपको सर्टिफिकेट भी देना होता है आपको। अगर आपके पास सीएससी का आईडी है, सीएससी का काम करते हैं तो आप सीएससी का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसमें सेलेक्ट योर रजिस्टर कोड, तो इसमें आपको रजिस्टर है और कोड सेलेक्ट करना होगा कि आपको कौन सा कंपनी से आधार सेंटर वो लेने वाले हैं। तो, तो देखो यहाँ पर बहुत सारी कंपनी है वो आधार सेंटर है प्रोवाइड करवाती है, तो जिससे आप आधार सेंटर है वो लेने वाले हैं तो आप वो सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर आ जाना है पर्सनल डिटेल्स के अंदर, तो यहाँ पर सारी डिटेल्स है वो फिल होगी। तो अभी यहाँ पर डालना है कि आपको टेस्ट जो देंगे, एग्ज़ाम देंगे वो कौन सा स्टेट में देंगे, फिर उसका सिटी का नाम आ जाएगा, फिर सेंटर का आ जाएगा, सिटी के अंदर कितना सेंटर है, जो आपके नियर में सेंटर लगता है वो वाला सेंटर चूज करके सेव एंड कंटिन्यू कर देना है। अभी हमें पेमेंट काटना है और स्लॉट बुक करनी है एग्ज़ाम की, तो हम पेमेंट बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपने ये वाला एजेंसी कोड और ये यहाँ पर स्टार है सेलेक्ट किया है। और अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो चेंज वाले बटन पर क्लिक करके आप चेंज कर सकते हैं। और इसी को प्रोसीड करना चाहते हैं तो आप प्रोसीड टू पे बटन पर क्लिक कीजिए। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे ओके बटन पर क्लिक कर देंगे और आपके सामने गेटवे आ जाएगा पेमेंट करने के लिए। और इधर आपको ये, ये जो यूपीआई वाला ऑप्शन है, फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम है, ये वाला ऑप्शन पे जाना है। इधर यूपीआई क्यूआर पर यहाँ पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब ये क्यूआर कोड आ चुका है आपके सामने, इसको स्कैन कर देना और पेमेंट डन करेंगे तो ये पेमेंट है सक्सेस हो जाएगा। जैसे कि हमने पेमेंट यहाँ पर कर चुके हैं, यहाँ पर हमारे फ़ोन पे से पेमेंट डन हो चुका है और इधर देख सकते हैं कुछ एरर है यहाँ पर डिस्प्ले हो चुका है। तो ऐसे में क्या होगा, तो एक बार इसको एक बार रिलोड कर लेते हैं और इधर क्या मैसेज आ रहा है, payment message, payment has been successfully proceed with transaction number, ठीक है। ये एक ट्रांजैक्शन नंबर आया है। चलिए यहाँ पर कुछ एरर आ गया था बट ये ऑटोमेटिकली पेमेंट है सक्सेस भी हो चुका है एरर आ जाने के बावजूद भी, ठीक है। चलिए यहाँ पर पहले यहाँ पर अपडेट, यहाँ पर पेमेंट का ऑप्शन आ रहा था, अभी यहाँ पर बुक सीट का ऑप्शन आ रहा है। तो बुक सीट पर क्लिक कर देना क्योंकि आपको एक सीट भी बुक करनी होगी एग्ज़ाम देने के लिए। तो यहाँ पर आप टेस्ट देंगे यहाँ पर ऑपरेटर एंड सुपरवाइज़र के लिए और कौन सा सिटी में टेस्ट देने वाले हैं अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम डाल देना है। वैसे इसमें कुछ सेलेक्टेड ही लिस्ट आएगी यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट के नाम जहाँ पर ये इस तरह की एग्ज़ाम होती है, ठीक है। जैसे कि हम पर यहाँ पर सिटी का नाम सेलेक्ट कर लिया है ऑलरेडी यहाँ पर, और इधर आपको यहाँ पर टेस्ट सेंटर नेम, तो इधर सेंटर यहाँ पर जो उस सिटी के अंदर कौन सा सेंटर है जहाँ पर ये एग्ज़ाम लगेगी उस सेंटर का नेम यहाँ पर ऑलरेडी सेलेक्टेड है। अगर आपके पास दो ऑप्शन होते हैं तो आप नज़दीक में जो भी सेंटर होगा वो सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में मैं यहाँ पर डेट सेलेक्ट करना, किस डेट को आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो यहाँ पर क्लिक करके डेटा सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर 22 फरवरी की है, एक 23 फरवरी की है, तो हम यहाँ पर कोई भी एक डेट सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे हमने डेट सेलेक्ट की और सबमिट किया तो यहाँ पर एक और विंडो यहाँ पर खुल के आ चुका है नीचे। इधर आप देख सकते हैं अवेलेबल सीट, मतलब यहाँ पर ये अवेलेबल सीट का मतलब ये है कि इसमें जितने भी सीट अवेलेबल होगी वो लोग फॉर्म भर सकते हैं। मतलब इसमें अभी 12 सीट अवेलेबल है, तो मतलब 12 लोग और सीट बुक कर सकते हैं। जैसे कि हम अभी हम बुक कर देंगे तो फिर इसमें बचेगी 11 सीट, ठीक है। तो अभी 12 है तो हम इसको बुक कर लेते हैं। अगर ज़ीरो होती है तो फिर आप बुक नहीं कर पाते हैं, फिर आपको अगली डेट का इंतज़ार करना होता है। तो इसी को हम बुक कर लेते हैं। जैसे कि इसमें टाइम है, यहाँ पर देख सकते हैं टेस्ट स्टार्ट टाइम यहाँ पर 9:30 का है मॉर्निंग के टाइम पे, और इतनी तारीख को इतना डे को जाना है। तो हम बुक बटन पर क्लिक करते हैं और एक बार डिटेल से कंफर्म कर लेना। देखो यहाँ पर बता रहा है टेस्ट की डेट और टाइम है मॉर्निंग में, और उसके बाद में है आपको 120 मिनट का टाइम मिलेगा इस एग्ज़ाम को देने के लिए, फॉर्म को सॉल्व करने के लिए, जो भी क्वेश्चन आएंगे उनका आंसर देने के लिए। कंफर्म बटन पर क्लिक कर देना है। Congratulation, successfully book your seat, close कर देना है। अब व्यू एडमिट कार्ड, और ये आपका एडमिट कार्ड आ चुका है। क्लिक here button पर क्लिक कीजिए और इसका कलर में प्रिंट आउट निकाल लीजिए और अपना आधार कार्ड और इसका प्रिंट आउट लेकर आपको जो आपने सेंटर सेलेक्ट किया वो सेंटर पर पहुंच जाना है एग्ज़ाम से एक घंटा पहले, क्योंकि काफ़ी लोगों को एग्ज़ाम सेंटर जो होता है उसका लोकेशन का काफ़ी लोगों को पता नहीं होता है, क्योंकि दूसरा सिटी में होता है। आप रहते किसी और सिटी में और एग्ज़ाम सेंटर किसी और सिटी में। अगर आप एक घंटा पहले चले जाएंगे तो आप आराम से वहाँ पर है पहुँच जाएंगे, ठीक है। तो आपको एग्ज़ाम वहाँ पर दे देना है। जब आप एग्ज़ाम दे देंगे और आपको अच्छा मार्क्स मिल जाएगा तो सर्टिफिकेट वाले ऑप्शन पे जाकर यहाँ से उसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। जो आपको सुपरवाइज़र का या ऑपरेटर का सर्टिफिकेट मिलेगा वो यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा यदि आप उस एग्ज़ाम में पास हो जाते हैं तो। तो कुछ इस प्रकार आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं और इसी प्रकार आप ये स्लॉट बुक कर सकते हैं।